तो अब आप भूलने वाले हैं खीर और हलवा, क्योंकि मैं आपको एक ऐसी रेसिपी बताने वाली हूँ जिसे बनाने के लिए चाहिए सिर्फ थोड़ा सा Poha. जब भी आपका मीठा खाने का मन हो, समय कम हो, तो आप इसे बना लेना, क्योंकि बस 15 से 20 मिनट लगेंगे इसे बनाने में, ज़्यादा कोई तैयारी भी नहीं करनी है। और फिर बस तीन चम्मच घी में बिना चीनी के पूरे परिवार के लिए ये मीठा बन जाएगा। मैं इसमें दो चीज़ें खास तौर से डालती हूँ जिससे ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है और जब आप इसे मेरे तरीके से बनाकर खाएंगे तो खाते ही रह जाएंगे। तो चलिए बिना देर किए जल्दी से हम ये हमारी रेसिपी शुरू करते हैं। पर सबसे पहले हेलो एवरीवन, ईट Yammiecious पर आपका स्वागत है। तो इसके लिए सबसे पहले मुझे और आपको लेना है गुड़। यहाँ पर ये मीठा हम बनाएंगे देसी गुड़ से, ये बहुत ज़्यादा हेल्दी भी रहेगा और इससे बना हुआ मीठा स्वाद में भी अलग लगता है। तो यहाँ पर एक फुल कप भर के मैंने ये गुड़ इस तरह से टुकड़े करके लिया है। जिस कप से हमने गुड़ लिया है उसी कप से अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो पानी हम डालेंगे एक कप गुड़ के लिए डेढ़ कप। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ये आधा कप और भर लिया है पानी से। ये इसमें डाल देंगे और यहाँ पर हमें बस गुड़ को पानी में मेल्ट करना है, इसको हमें ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। और ये बात आप ध्यान में रखिएगा कि ये वाला जो मीठा है आप गुड़ से ही बनाइएगा, चीनी से मत बना लेना, नहीं तो उसका स्वाद ऐसा नहीं लगेगा जैसा कि मैं आपको स्वाद चखाना चाहती हूँ। तो यहाँ पर आप देख लीजिए पानी उबलने लगा है, गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है और ये हमारा गोल्डन सिरप बन करके तैयार है। तो बस इस तरह से इसे पानी में बॉईल कर लेने के बाद गैस की आंच को मैंने बंद कर लिया है और इसको मैं अभी साइड में रख लेती हूँ। अभी मैंने एक कढ़ाई गैस पर रख दी है और इसमें अब मैं डाल रही हूँ ये एक टेबलस्पून देसी घी और गैस की आंच को मैंने दोबारा से ऑन किया है और इसको गर्म कर लिया है। इसमें अब मैं क्या करने वाली हूँ कि बादाम और काजू को थोड़ा सा फ्राई करने वाली हूँ। वैसे अगर आप चाहें तो इसको बिना ड्राई फ्रूट डाले भी बना सकते हैं। बस इसके बाद जो चीज़ मैं डालने वाली हूँ और आगे जो एक चीज़ डालूँगी वो ज़्यादा ज़रूरी है इसमें। काजू बादाम तो ऑप्शनल है, मैं मीठा घर वालों के लिए बना रही हूँ तो उनको देखने में भी लगे कि इसमें है कुछ चीज़ खाने की, तो इसलिए मैंने इसमें काजू बादाम डाल दिए हैं। तो यहाँ पर मैंने दस बारह बादाम, दस बारह काजू को इस तरह से कट करके लिए हैं और बस इनको हल्का सा हमें फ्राई करना है जब तक इसका इस तरह से कलर चेंज ना हो जाए। बहुत ज़्यादा देर आप इसको फ्राई मत करना, नहीं तो क्या होगा कि ये बादाम काजू थोड़े से जले जले हो जाएंगे और इनका टेस्ट फिर अच्छा नहीं आएगा। तो यहाँ पर बस तुरंत ही हमें इनको निकाल लेना है जैसा ही इनका कलर चेंज हो जाएगा। और अब हम क्या करेंगे कि वो ज़रूरी चीज़ लेंगे जो कि इसमें ख़ास तौर से डालना चाहिए। आप देखिए मैंने ये एक कप लिया है कद्दूकस किया हुआ खोपरा। ये सूखा नारियल है, इसको गोला और गरी भी कहते हैं। ये ख़ास तौर से मैंने इसमें डाला है। यहाँ पर आप चाहें तो फ्रेश Coconut भी डाल सकते हैं, लेकिन क्योंकि वो हर टाइम घर पर नहीं हो सकता है, कभी भी मीठा खाने का मन हो और सूखा नारियल हो और ताज़ा नारियल ना हो तो वो आप इसमें इसी का इस्तेमाल करिएगा, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसको बस हमें कुछ सेकंड्स के लिए भूनना है। घी गर्म है, कढ़ाई गर्म है और ये बहुत जल्दी से भुन जाता है, जलाना नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो बस आप देखिए यहाँ पर इस तरह से हमने Coconut को और बादाम काजू को भून कर निकाल लिया है। अब क्या करेंगे, इसी कढ़ाई में हम दो टेबलस्पून देसी घी और डालेंगे। सिर्फ तीन चम्मच घी इसमें चाहिए, ज़्यादा घी नहीं डालेंगे। अभी आएगी उस चीज़ की बारी जो कि जल्दी से पक भी जाएगा और आपको अपने किचन में अभी मिल भी जाएगा। तो यहाँ पर आप देखिए मैंने लिया है Poha. ये मैंने दो कप Poha लिया है। अच्छे से मैंने इसको झटक कर साफ़ कर लिया है, बिल्कुल भी इसमें कोई कचरा नहीं है, कोई छोटे मोटे टुकड़े नहीं हैं। और अगर आपको लगे कि पोहे में थोड़े से आप गंदगी दिखे तो उसको आप सूखे कपड़े से पोंछ सकते हैं, या फिर अच्छी क्वालिटी का Poha यूज़ करेंगे तो ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं रहेगी। हम यहाँ पर अब इसको घी में तीन से चार मिनट के लिए भुनेंगे तो इससे Poha फटाफट से थोड़ा क्रिस्पी हो जाएगा, हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाएगा और अच्छे से ये पक जाएगा। Poha पहले से ही थोड़ा पार बॉइल्ड होता है तो इसको वैसे भी जब हम इसका नाश्ता बनाते हैं तो ज़्यादा टाइम नहीं लेता है ये पकने में। फटाफट से बस अगर गर्म पानी ही इसमें डाल दिया तो भी ये पक जाता है। तो घी में भुनने से क्या होता है, क्योंकि हम मीठा बना रहे हैं तो अच्छे से ये क्रिस्पी हो जाता है और एकदम बढ़िया से इसका स्वाद आ जाता है। तो बस यहाँ पर आप देख सकते हैं Poha अच्छे से क्रिस्पी हो चुका है। तो बस अभी मैं इसमें ये गोल्डन सिरप डाल रही हूँ, यानी कि ये गुड़ वाला पानी डाल रही हूँ। अब यहाँ पर इसको हमें पहले छन्नी से छानते हुए इसमें डालना है, क्योंकि बहुत सी बार गुड़ में थोड़ी सी गंदगी रह जाती है, थोड़ी सी कभी-कभी मिट्टी भी रह जाती है। तो बारीक छेद वाली छन्नी से हम इसको छान कर डालेंगे और अच्छे से इसको मिला लेंगे। अभी मैंने यहाँ पर गैस के आँच को तेज़ कर दिया है। शुरू से मैंने इसको स्लो आँच पर रखा हुआ था, लेकिन अब बस इसको हमें पानी जो है इसमें वो ड्राई करना है, तो तेज़ आँच पर फटाफट से ये काम हो जाएगा। अभी इसमें मैं डालने वाली हूँ एक Special फ्लेवर जो कि है जायफल का। ये जायफल इसमें बहुत अच्छा स्वाद लेकर आता है। ज़रा सा हम इसको इस तरह से घिस कर इसमें डाल देंगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा ये। तो बस आप देखिए, ज़्यादा नहीं होना चाहिए, एक चुटकी से। फिर इसके बाद बस ये जो हमने खोपरा और काजू बादाम को फ्राई करके रखे हैं ये इसमें डाल देंगे। और ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसको बनाने में। आप देख ही रहे हैं कि फटाफट से बस Poha भुना, थोड़ा सा ये ड्राई फ्रूट और खोपरा को हमने रोस्ट किया और यहाँ पर हमारा ये मीठा बनकर तैयार होने ही वाला है। कभी भी आपका अचानक मीठा खाने का मन हो जाए तो आप इसको बना सकते हैं। हेल्दी भी है, Tasty भी है और बनाने में आसान भी है। अब यहाँ पर मैं इसमें डालने वाली हूँ ये छोटे-छोटे से खसखस, जिसको पोस्ता दाना और पॉपी सीड्स भी कहा जाता है। ये बहुत अच्छे लगते हैं इसमें। मैं कभी भी गुड़ वाला मीठा दलिया या इस तरह की कोई चीज़ बनाती हूँ तो उसमें ये ज़रूर डालती हूँ। और फिर मैं इसमें डाल रही हूँ ये one fourth cup milk powder. आजकल हम लोग लगभग हर चीज़ में मिल्क पाउडर डालते ही हैं, क्योंकि बार बार मावा हम बाज़ार से ना तो ला सकते हैं और ना ही घर पर बना सकते हैं, तो मिल्क पाउडर डालना बहुत अच्छा ऑप्शन होता है। फिर इसके बाद ये मैंने बस हाफ टी स्पून इसमें इलायची का पाउडर डाल दिया है और बस इसको एक बार और अच्छे से मिला लेना है। अभी आप देखिए यहाँ पर इसमें बिल्कुल भी अब पानी नहीं बचा है, अच्छे से मैंने इसको पका लिया है। तो बस ये आपको बातों ही बातों में बताते बताते यहाँ पर मेरा ये मीठा मीठा गुड़ वाला Poha बन करके तैयार हो चुका है। ये एकदम शानदार लगता है, खिला खिला भी रहता है और बहुत अच्छा लगता है। तो बस इस तरह पलक झपकते ही हम गुड़ वाला Poha बनाएंगे और पूरे परिवार को सर्व करेंगे।
तो बस आगे से जब भी आपको अचानक मीठा खाने की तलब लगे तो आप ये Gud ka poha बना लेना, बहुत ही ज़्यादा Tasty लगेगा और बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस होता है ये खाने में। तो सच सच बताना आपको मेरी ये रेसिपी अजीब तो नहीं लगी, अच्छी लगी या बुरी लगी, या आप मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। और अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर से करें, शेयर भी करें और हमारे चैनल ईट Yammiecious को सब्सक्राइब भी करें। और नई रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक ज़रूर से करें ताकि आपको सारी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन मिलेगी। हम नेक्स्ट रेसिपी के साथ जल्द ही मिलते हैं। Till then enjoy this healthy tasty gud poha and thanks for watching Eat Yammiecious.